मोहिनी एकादशी। वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की Ekadashi को मोहिनी एकादशी कहते हैं। ऐसा विश्वास किया जाता है कि यह तिथि सब पापों को हरने वाली और उत्तम है। इस दिन जो व्रत रखते हैं उसके व्रत के प्रभाव से मनुष्य मोहजाल तथा पातक समूह से छुटकारा पा लेते हैं। मोहिनी एकादशी व्रत कथा। धर्मराज युधिष्ठिर कहने लगे कि हे कृष्ण, वैशाख मास की शुक्ल पक्ष की Ekadashi का क्या नाम है तथा इसकी क्या कथा है, इस व्रत की क्या विधि है, यह सब विस्तार पूर्वक बतलाइए। श्री कृष्ण कहने लगे, हे धर्मराज, मैं आपसे यह कथा कहता हूँ जिससे गुरु वशिष्ठ ने श्री रामचंद्र जी से कही थी। एक समय श्री राम बोले कि हे गुरुदेव, कोई ऐसा व्रत बतलाइए जिसके समस्त पाप और दुख का नाश हो जाए। मैंने सीता जी के वियोग में बहुत दुख भोगे हैं। महर्षि वशिष्ठ बोले, हे राम, आपने बहुत सुंदर प्रश्न किया है। आपकी बुद्धि अत्यंत शुद्ध तथा पवित्र है। वैशाख मास में जो Ekadashi आती है उसका नाम मोहिनी एकादशी है। इसका व्रत करने से मनुष्य सब पापों से और दुखों से छुटकारा पाकर मोहजाल से मुक्त हो जाता है। और मोह किसी भी चीज का हो, मनुष्य को कमजोर ही करता है। इसलिए मोह से छुटकारा पाने की कामना रखने वाला इंसान के लिए बहुत उत्तम है मोहिनी एकादशी व्रत। इस तिथि और व्रत के विषय में एक कथा कही जाती है। सरस्वती नदी के रमणीय तट पर भद्रावती नाम की सुंदर नगरी है। वहाँ घृतिमान नामक राजा, जो चंद्रवंश में उत्पन्न और सत्य प्रतिज्ञ थे, राज्य करते थे। उसी नगर में एक वैश्य रहता था जो धन धान्य से परिपूर्ण समृद्धिशाली था। उसका नाम धनपाल। वह सदा पुण्य कर्म में ही लगा रहता था और दूसरों के लिए प्याऊ, मठ, बगीचा, पोखरा और घर बनवाया करता था। भगवान विष्णु की भक्ति में उसका हार्दिक अनुराग था। उसके पांच पुत्र थे, सुमना, धुतिमान, मेधावी, सुकृत और धृष्टबुद्धि। धृष्टबुद्धि पांचवा पुत्र था। वह सदा बड़े बड़े पापों में संलग्न रहता था। वे जुए में बहुत ही उसकी आसक्ति थी। वह वेश्याओं से मिलने के लिए ललायित रहता था और अन्याय के मार्ग पर चलकर पिता का धन बर्बाद किया करता था। एक दिन उसके पिता ने तंग आकर उसे घर से निकाल दिया और वह दर दर भटकने लगा। इसी प्रकार भटकते हुए भूख प्यास से व्याकुल वह महर्षि कौंडिल्य के आश्रम जा पहुंचा। शोक से भार से पीड़ित वह मुनिवर कौंडिल्य के पास गया और हाथ जोड़कर बोला, ब्राह्मण, मुझ पर दया करके कोई ऐसा व्रत बतलाइए जिसके पुण्य के प्रभाव से मेरी मुक्ति हो। कौंडिल्य बोले, वैशाख के शुक्ल पक्ष में मोहिनी नाम से प्रसिद्ध Ekadashi का व्रत करो। मोहिनी को उपवास करने पर प्राणियों के अनेक जन्मों के किए गए मेरु पर्वत जैसे महापाप भी नष्ट हो जाते हैं। मुनि का यह वचन सुनकर धृष्ट बुद्धि का चित्त प्रसन्न हो गया। उसने कौंडिल्य के उपदेश से विधिपूर्वक मोहिनी एकादशी का व्रत किया। इस व्रत के करने से वह निष्पाप हो गया और दिव्य देह धारण कर गरुड़ पर आरूढ़ हो सब प्रकार के उपद्रव से रहित वे श्री विष्णु धाम को चला गया। इस प्रकार यह मोहिनी का व्रत बहुत ही उत्तम है। इसके पढ़ने और सुनने से सहस्रों गोदान का फल मिलता है।
और इस प्रकार हमारी मोहिनी एकादशी की पौराणिक व्रत कथा समाप्त हुई।